Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं कि इंपॉर्टेंट Scholarship एग्जामिनेशन के बारे में, और वो एग्जामिनेशन है JSTSE exam, यानी junior science talent search examination, जिसको अब हम मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा MVPP के नाम से जानते हैं। ये Exam कौन सी क्लास के स्टूडेंट्स दे सकते हैं, इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रहेगी, syllabus, strategy, books, cut off, यानी कि जितनी भी इंफॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है इस एग्जामिनेशन से रिलेटेड, वो सब कुछ हम इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा कि हम स्ट्रेटजी डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आपको इस Exam को क्रैक करना है तो आपको करना क्या है, कितना पढ़ना है, वो सब कुछ भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम समझने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि ये JSTS exam आखिर है क्या। तो MVPP यानी कि पहले इस Exam को कहा जाता था JSTSE, यानी junior science talent search examination, जिसको अब कहा जाता है मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा। इसको कंडक्ट करवाता है साइंस एंड टीवी ब्रांच है डीओई दिल्ली की, जो 2005 से लगातार इसको कंडक्ट करवाती आ रही है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया कि एक Scholarship Exam है जिसको साइंस एंड टीवी ब्रांच जो डीओई दिल्ली की ब्रांच है वो इसको कंडक्ट करवाती आ रही है 2005 से, और इसी को पहले JSTSE exam के नाम से जाना जाता था। अब बात आती है कि इस Exam को कौन दे सकता है, यानी कि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो ये जो Exam है ये क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए होता है, यानी कि आप करंट में अगर अभी प्रेजेंटली आप नाइन्थ क्लास में हो तो आप इस Exam को दे सकते हो। तो students presently studying in the class ninth in government school में हो या गवर्नमेंट एडेड स्कूल में हो या फिर अनएडेड रिकॉग्नाइज्ड प्राइवेट स्कूल में हो, इंक्लूडिंग द केंद्रीय विद्यालय, जेएनवीज, जवाहर नवोदय विद्यालय में है, या फिर स्कूल ऑफ एमसीडी है, एनडीएमसी है, डीसीबी है, यानी कि कोई भी स्कूल जो एफिलिएटेड है, किसी भी बोर्ड से एफिलिएटेड है, ओके, रिकॉग्नाइज्ड है, वो स्कूल जो दिल्ली में है उसके स्टूडेंट्स जो क्लास नाइन्थ में अभी प्रेजेंटली वो इस Exam को दे सकते हैं। ओके, क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स कहाँ के? दिल्ली के, गवर्नमेंट जो नेशनल टेरिटरीज हैं, national capital territory of Delhi है, वहाँ के स्टूडेंट्स है इस Exam को दे सकते हैं। ओके, इसके बाद सेकंड जो क्राइटेरिया है कि the students must have secured 60% marks in class eighth. Class eighth में आपके 60% मार्क्स होने चाहिए। 5% रिलैक्सेशन मिलेगी जो एससी और एसटी तथा पीएच कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनको, यानी कि उनके लिए 55%, 55% मार्क्स है वो काफ़ी रहेंगे। लेकिन अगर हम बात करें इस सेशन की, कोविड नाइन्टीन के कारण Exam नहीं हुए एट्थ क्लास के मोस्टली स्कूल में, अगर हम गवर्नमेंट स्कूल की बात करें तो इस बार it means that सभी स्टूडेंट्स एलिजिबल है इस Exam को देने के लिए। ओके, तो यहाँ पर क्लियर हो गया होगा कि इस Exam को क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स है वो दे सकते हैं। उनके एट्थ क्लास में 60% मार्क्स होने चाहिए। अगर आप रिजर्व्ड कैटेगरी में हो तो 55% मार्क्स होने चाहिए। लेकिन क्योंकि इस बार कोविड नाइन्टीन के कारण Exam नहीं हुए, सभी को वैसे ही प्रमोट किया गया, तो सभी स्टूडेंट्स इस Exam को देने के लिए एलिजिबल है। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी हमारी क्लियर हो चुकी है।
उसके बाद बात आती है कि इस Exam की कॉस्ट क्या होगी। अगर आप अप्लाई करते हो तो इसकी कॉस्ट क्या रहेगी, तो ये exam totally free of cost रहेगा। ओके, यानी कि आपको कुछ भी किसी भी टाइप की फ़ी है वो पे नहीं करनी है। उसके बाद आपका क्वेश्चन ये आता है कि मीडियम ऑफ Exam क्या रहेगा, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं वो हिंदी मीडियम से होते हैं, तो यहाँ पर मीडियम ऑफ Exam हिंदी और इंग्लिश रहेगा, यानी कि बहुत Exam में आपके पास Question Paper रहेगा, जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे वो एमसीक्यू रहेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे और वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेंगे। यानी यहाँ पर मीडियम मैटर नहीं करेगा, आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो या इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हो, तो दोनों ही स्टूडेंट्स इस Exam को दे सकते हैं। उसके बाद बात आती है कि इसको आप अप्लाई कैसे कर सकते हो, तो आप अप्लाई नहीं कर सकते individually. Okay, only the school is authorise to apply online, यानी कि स्कूल है वो अप्लाई करेगा। तो इसके लिए आपको अपने क्लास टीचर, क्लास इंचार्ज हैं या फिर जो साइंस टीचर है पर्टिकुलरली उनके पास चार्ज होता है, उनको आपको इन्फॉर्म करना है कि मैं इंटरेस्टेड हूँ। हालांकि जनरली ऐसा होता है कि स्कूल के जो अच्छे स्टूडेंट्स, मतलब जो सिक्सटी परसेंट से अबोव है, तो मोस्टली स्टूडेंट्स के फॉर्म अप्लाई होते हैं, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि वो स्टूडेंट्स भी रह जाते हैं। तो इसलिए आपको अपने क्लास टीचर को वेल ऑन टाइम इन्फॉर्म करना है कि मुझे ये Exam देना है और मैं उसकी प्रिपरेशन कर रहा हूँ या फिर कर रही हूँ। ओके, उसके बाद बात आती है कि Exam Pattern क्या रहेगा। यहाँ पर एमसीक्यू क्वेश्चंस रहेंगे और हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में रहेंगे। इसमें दो आपके पेपर रहेंगे। जो फर्स्ट आपका पेपर रहेगा वो रहेगा मैट। ओके, मैट जो Exam रहेगा उसमें हंड्रेड क्वेश्चन रहने, हंड्रेड ही मार्क्स के रहेंगे और टोटल आपके पास मैट Exam के लिए टाइम रहेगा वन हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स, यानी कि टू आवर्स, दो घंटे रहेंगे। उसके बाद सेकंड जो पेपर होगा वो होगा आपका सेट का Exam, स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, सेट का Exam होगा, उसमें भी हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, हंड्रेड मार्क्स और आपके पास टू आवर्स का यानी कि वन हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स का टाइम रहेगा, यानी कि टोटल आपके पास टू हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, टू हंड्रेड मार्क्स के होंगे और आपके पास फोर आवर का टाइम होगा, चार घंटे रहेंगे। हालांकि ये जो सेक्शंस है वो अलग-अलग है, लेकिन आपके पास ऑल टुगेदर चार घंटे एक साथ टाइम मिलने वाला है। चार घंटे का टाइम है और आपको ये टू हंड्रेड क्वेश्चन है वो सॉल्व करने हैं। ओके, तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर दो पार्ट रहेंगे, मैट मेंटल एबिलिटी टेस्ट और स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट यानी कि सेट। अब यहाँ पर फुल पैटर्न को थोड़ा सा एनालाइज कर लेते हैं कि इसमें मैट और सेट में क्या रहेगा। जो मैट है उसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे जो मेंटल एबिलिटी के रहेंगे। यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के माइंड में ये होता है कि मेंटल एबिलिटी मतलब मैथमेटिक्स, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जिस भी बच्चे का एवरेज अगर मैथमेटिक्स है यानी कि फोर्टी परसेंट के लेवल का है, वो भी मैट में आउट ऑफ आउट स्कोर कर सकता है। यहाँ पे बात आएगी प्रैक्टिस की। अगर आप प्रैक्टिस करते हो, बुक्स हम आगे डिस्कस करने वाले हैं कि बुक्स अवेलेबल हो जाएगी ईजिली, तो अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। इसमें मैथ्स जैसी कैलकुलेशन नहीं होती, प्रैक्टिस है वो ज़रूरी होती है। उसके बाद सेट जो होगा वो हंड्रेड मार्क्स का होगा। इसमें सेट में आपका साइंस रहेगा, मैथ्स रहेगा और सोशल साइंस रहेगा। साइंस में आपके फोर्टी मार्क्स का साइंस रहेगा, उसमें से थर्टीन क्वेश्चंस फिजिक्स के रहेंगे, थर्टीन क्वेश्चन ही आपके केमिस्ट्री के रहेंगे और बायो के फोर्टीन क्वेश्चन रहेंगे, यानी कि टोटल आपका हो जाएगा फोर्टी मार्क्स का। मैथमेटिक्स में इसमें ट्वेंटी क्वेश्चंस रहेंगे, ओके, ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा। यहाँ पे एक चीज़ बता दूं कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनका मैथमेटिक्स हो सकता है जितना उतना अच्छा ना हो, स्ट्रॉन्ग ना हो, तो नीड नॉट टू वरी। अगर आपका मैथ्स में जीरो भी आता है तो भी आप इस Exam को क्रैक कर सकते हो अगर आपके बाकी सब्जेक्ट अच्छे हैं। ओके, तो यहाँ पर ऐसी टेंशन नहीं लेनी कि मैथ्स इसमें आने वाला है तो हमें मैथ्स अच्छा नहीं है या उस लेवल का हमारा नहीं है कि हम कम्पीट कर पाएँ, तो उसके लिए आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, फिर भी आप इस Exam को क्रैक कर सकते हो। तो यहाँ साइंस और मैथ्स यानी कि सिक्सटी मार्क्स हो गए। सेट में तीसरा जो सब्जेक्ट रहेगा वो रहेगा हमारा सोशल साइंस यानी कि एसएसटी। इसमें आपके हिस्ट्री के टेन क्वेश्चंस रहेंगे, सिविक्स के टेन क्वेश्चंस रहेंगे, जियो के टेन क्वेश्चंस रहेंगे और इको के टेन क्वेश्चंस रहेंगे। तो यहाँ पर ये तो क्लियर हो गया कि साइंस, मैथ्स और सोशल साइंस रहेगा, लेकिन कौन सी क्लासेस का किस लेवल का रहेगा, तो मोस्टली जो आपके टॉपिक रहेंगे वो रहेंगे क्लास एट्थ और नाइन्थ के। ओके, ninety percent, ninety two ninety five percent आपका जो टॉपिक रहेंगे वो क्लास एट्थ और क्लास नाइन्थ के रहेंगे। एक दो बेसिक टॉपिक हो सकता है कि सिक्स सेवन्थ में से उठा लिए जाएं, लेकिन वो बेसिक टॉपिक होंगे जो क्लास एट्थ और नाइन्थ में रिपीट होते हैं। ओके, यानी कि लेवल है वो आपके अकॉर्डिंग ही रहेगा, इतना डिफिकल्ट लेवल नहीं होता। तो यहाँ हमने पैटर्न को समझा कि यहाँ पर क्या रहेगा इस Exam में। उसके बाद है कि Scholarship कितने स्टूडेंट्स को मिलेगी और क्या मिलने वाला है। तो Scholarship है वो वन थाउजेंड स्टूडेंट्स को मिलेगी। पहले ये वन फिफ्टी स्टूडेंट्स को मिलती थी, लेकिन अब ये जो मिलेगी आपको वन थाउजेंड, यानी कि टॉप जो करेंगे अपनी अपनी कैटेगरीज में, उन वन थाउजेंड स्टूडेंट्स को यहाँ Scholarship मिलेगी और फाइव थाउजेंड रुपीज़ है वो आपको मिलेंगे एक साथ एज ए Scholarship अमाउंट। लेकिन यहाँ पर सिर्फ पैसे की बात नहीं कि आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलने वाले हैं, उससे भी इंपॉर्टेंट ये है कि आप नेक्स्ट ईयर इससे भी बड़ी तैयारी के लिए जाओगे। NTSE का Exam होना है तो NTSE की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगी। अगर आप JSTSE exam को थोड़ा सा सीरियसली लेते हो तो आपके चांसेस ज़्यादा रहेंगे कि आप NTSE को क्रैक कर पाओगे। और NTSE मतलब आप जब तक स्टडी करोगे तब तक आपको Scholarship मिलनी है और आपको बड़े-बड़े स्कूल, बड़े-बड़े institute free of cost coaching देंगे। ओके, तो अगर आपको NTSE और उसके बाद के अगर बेनिफिट लेने हैं तो हमें JSTSE exam को, मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा Exam को बहुत सीरियसली लेना है। ओके, इसके साथ साथ जो भी स्टूडेंट्स जिनको Scholarship मिलेगी उन वन थाउजेंड स्टूडेंट्स को, these students will be facilitated by the chief minister of Delhi and the deputy CM of Delhi, यानी कि आपको सम्मानित किया जाएगा। तो ये भी आपकी लाइफ के लिए, आपके पेरेंट्स के लिए एक इम्पोर्टेंट मोमेंट होगा, तो उसके लिए भी आप तैयारी कीजिए। उसके बाद है कि इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रहेगी, यानी कि ये फॉर्म कब निकलते हैं, कब अप्लाई होते हैं, कब आपका Exam होता है। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन जो रिलीज़ होता है डीओई की तरफ से वो लगभग थर्ड वीक ऑफ अगस्त में होता है। जनरली 2005 के बाद देखा जाए तो थर्ड वीक ऑफ अगस्त में इसका नोटिफिकेशन आ जाता है डिटेल में।
लेकिन लास्ट ईयर ऐसा हुआ कि कोविड नाइन्टीन के कारण ये नेक्स्ट ईयर फैब में नोटिफिकेशन था वो रिलीज हुआ था, तो काफ़ी लेट रिलीज हुआ था क्योंकि कोविड जैसी सिचुएशन थी, स्कूल थे वो क्लोज थे, तो उसके कारण डिले हुआ था। अदरवाइज जनरली जो इसका शेड्यूल होता है वो थर्ड वीक ऑफ अगस्त है। अगर कोविड जैसी सिचुएशन इस बार भी रहती है, हो सकता है थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाए। उसके बाद एप्लीकेशन स्टार्ट डेट, यानी कि जब नोटिफिकेशन आ जाता है डिटेल में तो उसके बाद वहीं से ही थर्ड वीक ऑफ अगस्त से इसके एप्लीकेशन, ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो जाती है। ऑनलाइन और जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। और last date to submit an application first week of September होता है। लगभग ट्वेंटी डेज मिलते हैं अप्लाई करने के लिए। इसके जो एक जो एडमिट कार्ड है वो फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर से अवेलेबल होते हैं, यानी कि अप्लाई करने के लगभग दो मंथ के बाद, टू मंथ्स के बाद अवेलेबल होते हैं। तो फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर एक टेंटेटिव डेट है, यानी कि अगर थोड़ा सा डिले होता है इस बार नोटिफिकेशन तो ये आप आइडिया लगा सकते हो कि लगभग टू मंथ्स के बाद आपको एडमिट कार्ड है वो अवेलेबल होंगे। कहाँ से अवेलेबल होंगे? आपको ऑनलाइन आप डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन जनरली जो अटेस्ट होने के बाद आपको स्कूल ही प्रोवाइड करेगा। उसके बाद सब कुछ डिटेल होगी, आपका Exam कहाँ होना है, किस सेंटर में होना है, किस टाइम होना है, सब कुछ डिटेल्स आपको एडमिट कार्ड के ऊपर अवेलेबल होगी। Exam डेट की बात करें तो जनरली अगर हम लास्ट ईयर को छोड़ दें, क्योंकि वहाँ पर कोविड नाइन्टीन के कारण अलग सिचुएशन थी, ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च को हुआ था लास्ट जो Exam था आपका, अदरवाइज ये सेकेंड संडे ऑफ दिसंबर को होता है। ओके, तो ये फिक्स है डे, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण आगे पीछे डेट हो सकती है। उसके बाद आंसर की की बात करें तो जैन के फर्स्ट वीक तक इसकी ऑफिशियल आंसर की रिलीज़ कर दी जाती है। अगर उसमें कोई भी करेक्शन हो तो उसके बाद दोबारा से फाइनल आंसर की आती है। और रिजल्ट की बात करें तो Exam के लगभग तीन महीने के बाद, थ्री मंथ्स के बाद रिजल्ट है वो अवेलेबल होता है। तो सेकेंड वीक ऑफ मार्च में जनरली अब तक रिजल्ट है वो मिलता रहा है, लास्ट ईयर को छोड़ दिया जाए तो। ओके, तो ये रहेगी इंपॉर्टेंट डेट्स, आपको इसी के अकॉर्डिंग चेक करते रहना है। मैं भी आपको अपडेट दूंगा जब भी ये फॉर्म अवेलेबल होंगे। अब बात करते हैं लास्ट ईयर की कट ऑफ की, कि लास्ट ईयर कितना स्कोर किया था स्टूडेंट्स ने इसको क्रैक करने के लिए। तो जनरल कैटेगरी की बात करें तो जिस स्टूडेंट का स्कोर 128 था आउट ऑफ 200, उसको स्कॉलरशिप मिली थी। देखिए यहाँ पे हम 20 मैथ्स के मार्क्स को छोड़ दें, अगर हम 180 की प्रिपरेशन करें जिन स्टूडेंट्स का मैथ्स वीक है तो भी आप क्रैक कर सकते हो। 128 आउट ऑफ 200 बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ी सी प्रिपरेशन, थोड़ा सा अगर सीरियस लोगे बिना कोचिंग के तो भी आप कर सकते हो। ओबीसी की देखिए merit just 80 marks out of 200, जिस भी स्टूडेंट ने 80 स्कोर किया था उसको स्कॉलरशिप मिली है। ऐसे ही एससी कैटेगरी में मेरिट जो 87 मार्क्स थी, यानी कि जिस स्टूडेंट्स ने 87 स्कोर किया उसको स्कॉलरशिप मिली है। ये मिनिमम कट ऑफ है, यानी कि इतने पर स्कॉलरशिप मिली है लास्ट ईयर। एसटी में 65 रही है ओनली 65, जबकि पीएच कैटेगरी में ये 78 रही है। तो ये आइडिया है एक आपके पास कि अगर आप इस टारगेट को लेकर के चलिए कि इससे थोड़ा एक्स्ट्रा, तो आप इसको क्रैक कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप 200 में से आप 190 लोगे तो ही आपको स्कॉलरशिप मिलेगी, या फिर 170 या 80 लोगे तो ही स्कॉलरशिप मिलेगी। आपको इस Exam को सीरियस लेने की ज़रूरत है, तो आप ईजिली इस Exam को क्रैक कर सकते हो, जो भी प्रिपरेशन ठीक से करेगा। तो ये मेरिट की बात हुई कि इसकी कट ऑफ क्या रही थी। उसके बाद हम बात करेंगे बुक्स की कि अगर हमें इसकी प्रिपरेशन करनी है तो कौन सी बुक हमें लेनी चाहिए। तो एनसीईआरटी बेस्ट रहेगी मैथ्स के लिए, सोशल साइंस एसएसटी के लिए, साइंस के लिए। एनसीईआरटी को अच्छे से तैयार कीजिए। आपके पास अगर कोई हेल्प बुक है जिसमें काफ़ी सारे वन मार्क्स के या एमसीक्यूज क्वेश्चन दिए गए तो उससे आप हेल्प ले सकते हो। लेकिन एनसीईआरटी वो की है, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं रहेगा जो एनसीईआरटी से बाहर का हो। यानी एनसीईआरटी अगर आपने अच्छे से तैयारी कर ली, इट मीन्स आपकी तैयारी हो जाएगी। इसके अलावा junior science talent search examination की कैलाश पब्लिकेशन की एक बुक आती है जो मैंने लास्ट ईयर चेक की थी, अच्छी बुक है, वो भी आप देख सकती हो। उसमें बेनिफिट ये मिलेगा कि यहाँ पर हम एनसीईआरटी से क्या कर सकते हैं, science, maths, social science, SST की प्रिपरेशन कर सकते हैं। मैथ का क्या होगा, तो मैथ के लिए हमें कोई एक बुक परचेज करनी पड़ेगी, तो वो आप कैलाश पब्लिकेशन की बुक अवेलेबल है तो वो परचेज कर सकते हो। मार्केट में इसके अलावा और भी बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, तो आप उनसे कंपैरिजन भी कर सकते हो। इसके अलावा जेबीसी प्रेस का एक जीएसटीएस का प्रीवियस ईयर सोल्ड पेपर और प्रैक्टिस पेपर अवेलेबल होते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ, मार्केट में अवेलेबल है, तो ये भी आप परचेज कर सकते हो। दोनों ही बुक्स ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। ओके, यानी आपकी एनसीईआरटी के साथ साथ आप कैलाश पब्लिकेशन और जेबीसी प्रेस की जो बुक्स है वो मार्केट में अवेलेबल है, उनको आप परचेज कर सकते हो। ओके, इसके अलावा जो प्रीवियस ईयर्स के Question Paper की बात करें तो वो डीओई की वेबसाइट के ऊपर या गूगल करोगे तो वहाँ पर भी इजीली अवेलेबल है। आप हमारा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर सकते हो, तो वहाँ पर भी हमने लास्ट ईयर भी पब्लिश किए थे और अभी कुछ दिनों के बाद आपको वहाँ पर सारे Question Paper है वो अवेलेबल हो जाएंगे, तो वहाँ से भी आप उन Question Paper को ले सकते हो। ओके, तो ये बुक्स की बात हुई। उसके बाद बात आती है कि स्ट्रेटजी की, अगर हमें इसकी तैयारी करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा जिससे कि हम इसको क्रैक कर पाएँ। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है कि ये अपने आप क्रैक नहीं होने वाला, पूरी दिल्ली के चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल के स्टूडेंट्स है या प्राइवेट स्कूल के स्टूडेंट्स है, सभी इस Exam को देने वाले हैं। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपना एक टाइम टेबल सेट करें। आपको अभी से एटलीस्ट जो टू आवर्स है डेली टाइम है, मिनिमम की बात करें तो 90 मिनट्स, डेढ़ घंटा तो कम से कम आपको देना ही देना है, जिसमें आप नाइन्थ के टॉपिक करोगे और एट्थ के टॉपिक्स है या जो आपका मैथ का Exam का Syllabus है उसको आप प्रिपेयर करोगे। तो आपको एक टाइम टेबल सेट करना है कि आपको मॉर्निंग में सबसे पहले करना है या आफ्टरनून में करना है या इवनिंग में करना है। अगर आप टाइम टेबल सेट नहीं कर रहे हो कि सिर्फ आपने Syllabus देख लिया है, बुक्स ले आए, तो अपने आप क्रैक नहीं होने वाला है, प्रिपरेशन तो करनी पड़ेगी। और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि एक फिक्स टाइम सेट कर लीजिए कि ये टाइम मेरा JSTS या मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा का रहेगा। उसके बाद दूसरा है कि हमें सबसे पहले कवर करनी है अपनी एनसीईआरटी।
एनसीईआरटी की बुक आप क्लास एट्थ की कवर करोगे, उसके बाद क्लास नाइन्थ की कवर करनी है, तो इसके लिए थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स करने पड़ेंगे। तो एनसीईआरटी है वो मोर देन इनफ है आपके सेट Exam के लिए। उसके बाद आपको लास्ट सेवन ईयर्स के Question पेपर्स हैं जो गूगल के ऊपर अवेलेबल है, आपको टेलीग्राम के चैनल के ऊपर मैं अवेलेबल करवा दूंगा, तो उनको आपको सॉल्व करना है। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो वहीं से ही रिपीट होने वाले हैं, ओके, और पैटर्न का भी आइडिया लग जाएगा। तो आपको कोशिश करनी है कि जब आप प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दो, आपको सेवन डेज हो जाए, उसके बाद आप एक Question Paper उठा करके जरूर देखिएगा, ताकि आपको आइडिया लगे कि आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको किस टाइप के क्वेश्चन है उस Exam में मिलेंगे, ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छी डायरेक्शन में जा पाए। इसके साथ साथ आपको मैट के लिए, जो मैट होता है हंड्रेड मार्क्स का, जिसमें मेंटल एबिलिटी होती है, बहुत ईजी होती है और बहुत मुश्किल होती है। ईजी तब होती है जब हम उसकी प्रैक्टिस करें, और मुश्किल तब होती है अगर बिना प्रैक्टिस के जाएं तो उसमें टाइम बहुत लगता है। टाइम लगता है, मुश्किल वैसे नहीं है, टाइम कंज्यूमिंग है। टाइम लगा दिया तो भी हमारा जो Question Paper है, वो Exam है, वो हम कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो उसकी प्रैक्टिस करनी है और प्रैक्टिस रेगुलर ही करनी है। टॉपिक दिए गए हैं, जो भी आप बुक परचेज करोगे तो उनकी प्रैक्टिस करके देखिएगा, तो उससे आपकी टाइम भी जो रिड्यूस हो जाएगा उसको सॉल्व करने का एक अलग सा कॉन्फिडेंस आएगा। क्योंकि मैट में आपको स्कोर एटलीस्ट अगर क्रैक करना है तो उसमें आपको सिक्सटी प्लस स्कोर तो कम से कम करना ही होगा, सिक्सटी प्लस। ओके, कोशिश कीजिए कि उस लेवल को आप एट्टी या एटी फाइव तक ले पाएँ। ओके, सोशल साइंस यहाँ पर की रहेगा सबसे इंपॉर्टेंट, क्योंकि साइंस में लगभग स्कोर एक जैसा रहता है, मैथ्स में लगभग स्कोर एक जैसा रहता है, मैट Exam में लगभग स्कोर एक जैसा रहता है। जो एसएसटी में बाजी मारता है उसको Scholarship मिल जाती है। तो एसएसटी पे फोकस आपका अच्छा रहना चाहिए। यहाँ पर मार्क्स आपके थर्टी फाइव प्लस मिनिमम रहने चाहिए। ओके, जैसे हमने लास्ट ईयर प्रिपरेशन की बात करें तो हमने एक सीरीज़ रिलीज़ की थी क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए हिंदी और इंग्लिश में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़, जो आपके Exam की प्रिपरेशन के लिए मिड टर्म और एनुअल Exam के लिए। तो उसमें हमने chapter wise most important questions one marks के, थ्री मार्क्स के और फाइव मार्क्स के दिए थे। उसमें से आपके फोर्टी मार्क्स के जो क्वेश्चन थे लास्ट ईयर, थर्टी फोर क्वेश्चंस उन्हीं में से थे। तो आपको इस तरीके से एक क्वालिटी प्रिपरेशन करनी है, चाहे आप चैप्टर वाइज क्वेश्चंस आप खुद बना सकते हो, जो वन मार्क्स के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो आपको टेन डेज़ का टाइम मिलेगा, यानी कि टेन डेज़ में आप टोटल सोशल साइंस को प्रिपेयर कर सकते हो। ओके, तो आप किसी भी तरीके से सोशल साइंस है उसके ऊपर फोकस ऐसा होना चाहिए आपका थर्टी फाइव से नीचे स्कोर ना रहे। ओके, तो ये आपकी स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए। उसके बाद हम Syllabus की बात करेंगे कि आपके कौन से टॉपिक हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, यानी कि ये जो Syllabus है ऑफिशियली डीओई कभी भी Syllabus को रिलीज़ नहीं करता है। ये जो Syllabus टॉपिक मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, ये आपकी लास्ट सेवन ईयर्स के जो Question Paper है उनके बेस पर शेयर करने वाला हूँ कि कौन से टॉपिक है जिनसे मैक्सिमम क्वेश्चंस रहते हैं।
तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे सोशल साइंस की एसएसटी की। तो उसमें आपके चैप्टर रहेंगे नेचुरल वेजिटेशन, जो क्लास नाइन्थ ज्योग्राफी का चैप्टर है, वाइल्ड लाइफ ऑफ इंडिया, ये भी क्लास नाइन ज्योग्राफी के चैप्टर नेचुरल वेजिटेशन है, उसी का एक पार्ट है। पॉपुलेशन जो क्लास नाइन्थ का लास्ट चैप्टर है जियो का, और क्लास एट्थ का भी लास्ट चैप्टर है, ये आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। 2011 के जो पॉपुलेशन सेंसस के डेटा है, जनगणना के जो डेटा है, आंकड़े हैं, वो अच्छे से आपको तैयार होने चाहिए। फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया, ये आपका क्लास नाइन्थ का चैप्टर है, बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें से होते हैं, हर बार दो या तीन क्वेश्चंस इसमें से पूछे जाते हैं। क्लाइमेट चैप्टर है, इंपॉर्टेंट है, क्लास नाइन्थ का ये। National park and wild life sanctuaries, ये आपका चैप्टर क्लास नाइन्थ का है। सोलर सिस्टम जो आप क्लास सिक्स्थ में पढ़ चुके हो, ये आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। इसके अलावा एग्रीकल्चर और सॉइल, ये दोनों चैप्टर आपके क्लास एट्थ के हैं, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपके Exam में रहे हैं। तो ये आपके ज्योग्राफी के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम आपके Exam में रहे हैं। उसके बाद हम बात करें सोशल साइंस में हिस्ट्री की, तो हिस्ट्री में आपको एंशियंट इंडिया की जो हिस्ट्री है और इम्पोर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट्स है वो आपको पढ़नी है। अगर आप प्राइवेट पब्लिकेशन की जो भी बुक परचेज करोगे तो उसमें हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट टर्म्स दी होंगी, वो अगर कर लोगे, या फिर आपको बहुत सस्ती सी आपको इंडियन हिस्ट्री की बुक मिल जाएगी ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ में, वो ले आइए। तो उसमें इंपॉर्टेंट जितनी भी डेट्स या इवेंट्स दिए गए तो वो आपको अच्छे से करने हैं। उसके बाद सिविक्स या पोल साइंस की बात करें, हालांकि इसमें एक चीज़ और याद रखिएगा कि इनके साथ साथ आपकी नाइन्थ की और एट्थ की हिस्ट्री है वो बहुत अच्छे से तैयार होनी चाहिए। उसके बाद हम सिविक्स या पोल साइंस की बात करें तो यहाँ पर हमारे चैप्टर रहेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, उससे रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स हैं वो आपको अच्छे से तैयार होने चाहिए। इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम्स जो लास्ट फाइव इयर्स में लॉन्च हुई है तो उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, क्योंकि करंट के जो क्वेश्चंस है वो भी इसमें इंक्लूड होते हैं। जनरल अवेयरनेस के आसपास जो लास्ट थ्री मंथ्स में, Exam से पहले तीन महीने पहले या सिक्स मंथ्स पहले जो भी घटनाएं घटित हुई तो उनके बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए। नेट पे सर्च करोगे तो आपको ईजिली वो अवेलेबल हो जाएगा उस वक्त, तो वो आपके लगभग फिफ्टी के आसपास क्वेश्चन होंगे तो वो आपके अच्छे से होने चाहिए। फेमस पर्सनैलिटी के बारे में पता होना चाहिए, पॉलिटिशियंस या फिर किसी भी फील्ड के। बुक्स एंड ऑथर्स आप इसमें करोगे, इंपॉर्टेंट बुक्स और उनके ऑथर्स, और इंपॉर्टेंट डेज और इवेंट्स आप करोगे, ये आपके ट्वेंटी टू थर्टी क्वेश्चन बनेंगे। इसके अलावा फेस्टिवल ऑफ इंडिया किसी भी स्टेट से रिलेटेड है वो और कब सेलिब्रेट किए जाते हैं। साथ साथ करंट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, इसके थ्री क्वेश्चन के आसपास रहते हैं, लेकिन ये थ्री क्वेश्चंस मेरिट में बहुत मैटर करते हैं। नेशनल और इंटरनेशनल यानी कि दोनों टाइप के आपकी करंट अफेयर्स इंक्लूड होने चाहिए। तो ये सब कुछ रहेगा आपका सिविक्स, पोल साइंस या फिर जनरल अवेयरनेस में। उसके बाद बात करेंगे हम साइंस और मैथमेटिक्स की। तो फिजिक्स में आपके इंपॉर्टेंट जो चैप्टर रहेंगे जिनके ऊपर आपको फोकस करना है वो है मोशन क्लास नाइन्थ का, force and laws of motion, gravitation, work and energy, sound work, wave motion and sound, electricity, ये सारे के सारे टॉपिक आपके क्लास नाइन्थ के ये आपके अच्छे से प्रिपेयर होने चाहिए। उसके बाद केमिस्ट्री में अगर हम देखें तो केमिस्ट्री में आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेंगे atoms and molecules, structure of the atoms, Acid and base, matter and general names of chemicals, तो ये आपको तैयार करने हैं। उसके बाद बायो की बात करें तो बायो में आपके इंपॉर्टेंट जो टॉपिक रहेंगे वो रहेंगे the fundamental unit of life, जो क्लास नाइन्थ का है, टिश्यूज़ नाइन्थ में से diversity in living organism, food resources, environment in ecology, तो ये सभी आपके बेसिक टॉपिक है, बहुत ईजी है, क्लास नाइन्थ के हैं सारे के सारे टॉपिक जिनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके Exam में रहे हैं। उसके बाद मैथमेटिक्स की बात करें, मैथमेटिक्स में आपके इंपॉर्टेंट जो टॉपिक रहेंगे JSTS के लिए वो है फंडामेंटल अरिथमेटिक ऑपरेशन। ओके, इसको बहुत अच्छे से आपको तैयार करना है। होल नंबर्स, एवरेज, इसके साथ साथ परसेंटेज, प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चन है, रेशियो एंड टाइम के क्वेश्चन है, टाइम, स्पीड और डिस्टेंस के जो क्वेश्चन है, इस टाइप के बेसिक क्वेश्चन जिसको आप वन मिनट में मैक्सिमम सोल्व कर पाओ, वो क्वेश्चंस आपके Exam में रहेंगे। तो यहाँ पर हमने डिस्कस किया डिटेल में कि ये JSTS exam क्या है, कितनी प्रिपरेशन करनी है, कैसे प्रिपरेशन करनी है और इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है, डाउट है, तो आप कमेंट कर सकते हो हैशटैग Geography Guru के साथ, तो मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। या फिर एक और ऑप्शन है, आप हमारा टेलीग्राम का चैनल है वो ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया और यहाँ पर विजिबल है। टेलीग्राम पे जाइए, Geography Guru को सर्च कीजिए, उसको ज्वाइन कीजिए। वहाँ पर जैसे जैसे Exam नज़दीक आएगा आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ शेयर किए जाएंगे, जितना भी स्टडी मटेरियल है वो शेयर किया जाएगा और प्रीवियस ईयर्स के जो लास्ट सेवन ईयर्स के क्वेश्चन है वो Question Paper भी आपको वहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। ओके, और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और आपकी स्क्रीन के ऊपर विजिबल है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।